हेलो दोस्तों, मैं हूं एन आई बी एम एस का स्टूडेंट और my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो जैसे कि दोस्तों आप सब लोगों को पता है कि जो Aipvt Counseling के जो रूल्स हैं वो बाकी दूसरी काउंसलिंग से अलग हैं। तो इसलिए जो स्टूडेंट है उनके बीच में काफ़ी सारी कन्फ्यूजन है कि सर इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो कैसे करना है, जो इसका पेमेंट है वो चालान के थ्रू कहाँ पर जमा करना है, कौन से बैंक में करना है, और जो पेमेंट सक्सेसफुल हो जाए तो उसके बाद हमारा पेमेंट कैसे check करें मैं स्टेटस, और जो चॉइस फिल है वो कैसे करनी है, क्या राउंड वन में ही रजिस्ट्रेशन होगा, क्या फिर से दोबारा राउंड टू में रजिस्ट्रेशन विंडो ओपन होगी या फिर नहीं होगी, और चॉइस फिल जो है वो कैसे हम केयरफुली करें। तो इन्हीं सारे जो डाउट है इनको क्लियर करने के लिए आज जो मैंने आपके लिए ये video बनाई है। इसलिए दोस्तों video इंपॉर्टेंट होने वाले है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए, क्योंकि इस video में आपके सारे जो डाउट है Aipvt Counseling 2020 से releted वो सारे डाउट जो है इस video में आपके क्लियर हो जाएंगे। ओके दोस्तों, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, video को एंड तक बने रहे। दोस्तों तो आपको सबसे पहले जो है अपना चालान जो है वो जनरेट करना है। अपना जो चालान है वो यहाँ से आपको जनरेट करना है। ओके दोस्तों, तो जैसे आप चालान यहाँ से जनरेट करोगे तो वहाँ पर चालान जनरेट करने के पास वहाँ पर जो आ जाएगा कि आपको बैंक ऑफ बड़ौदा की कोई सी भी जो ब्रांच है वहाँ जाके आपको जो है चालान जमा करना है। ओके दोस्तों, उसके बाद में आपने जैसे जमा कर दिया, जमा करने के बाद अपना जो पेमेंट स्टेटस है उसको आप check कर सकते हो कि अपना जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हुआ या फिर नहीं हुआ, और वीसीआई वालों को क्या वो रिसीव हो चुका है या फिर नहीं हुआ। तो अपना जो पेमेंट स्टेटस है वो आप यहाँ से check कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर दे रखा है Fee payment status, तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से जो पीडीएफ फाइल है उसको डाउनलोड कर लेना और अपने रोल नंबर यहाँ पे check कर लेना कि आपका जो पेमेंट है वो क्या हो चुका है, सक्सेसफुल या फिर नहीं। ओके दोस्तों, तो यहाँ से अपना देख सकते हो कि अपना जो Fee payment है वो सक्सेसफुल हुआ या फिर नहीं हुआ। ओके दोस्तों, तो ये तो था कि अपना जो पेमेंट स्टेटस है वो आपको कैसे check करना है। ओके दोस्तों, अब बात कर रहे हैं कि आपको जो रजिस्ट्रेशन है वो कैसे करना है, और रजिस्ट्रेशन जो विंडो है वो क्या राउंड वन में ही ओपन रहेगी या फिर राउंड टू में भी जो है ये रजिस्ट्रेशन विंडो ओपन होगी, और चॉइस फिल जो है वो आपको एक ही बार करनी है या फिर दो बार करनी है, और चॉइस फिल जो है वो आपको कैसे करनी है। ओके दोस्तों, तो इनके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं, video को एंड तक देखते रहे। तो दोस्तों यहाँ से आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है स्टेप टू, चालान जमा करने के बाद में आपका जैसे पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा उसके बाद में आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना है, फिर यहाँ से कैंडिडेट लॉगिन करके आपको जो है चॉइस फिल करनी है। और दोस्तों चॉइस फिल करते टाइम पे आपको बहुत ही ज़्यादा जो है वो ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो चॉइस फिल है ना वो एक ही बार होगी। ओके दोस्तों, ये वीसीआई का जो रूल्स हैं आपको जो चॉइस फिल है वो एक ही बार करनी है राउंड वन में, और जो आपने राउंड वन में चॉइस फिल की है वो ही राउंड टू में रहेगी। तो इसलिए जो है चॉइस फिल अच्छे से फिल करना है, क्योंकि यहाँ पर ना तो कोई अपग्रेडेशन का ऑप्शन है। अगर एक बार आपको चॉइस फिल की और उसके बाद में आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हो गई तो आपको कॉलेज लेनी ही पड़ेगी। अगर आप वहाँ से बाहर हो जाते हो तो आप पूरी काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे, ना तो आप राउंड टू के लिए एलिजिबल होगे, नहीं ही मॉप अप राउंड के लिए एलिजिबल होगे। और ये वीसीआई का बहुत ही गलत रूल है, क्योंकि ना यहाँ पर अपग्रेडेशन का कोई रूल दे रखा है और ना ही यहाँ पर जो है चॉइस फिल करने का राउंड टू में जो है वो ऑप्शन दे रखा है। तो गाइस आपको जो है चॉइस फिल जो है वो अच्छे से करनी है, क्योंकि एक बार अगर आपको सीट अलॉट हो गई तो आपको सीट लेनी ही पड़ेगी। अगर आपने नहीं ली तो आप पूरी काउंसलिंग से जो है वो आप बाहर हो जाओगे। तो गाइस यदि आपको चॉइस फिल करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या हमारे जो टेलीग्राम है वहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो। आपको वहाँ पर जो है वो कॉलेज जो लिस्ट है वो वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी कि आपको कौन सी कॉलेज जो है वो टॉप पे रखनी है और कौन सी कॉलेज जो आपको बॉटम पे रखनी है। ओके दोस्तों, और यदि इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पर भी आप जो है मेरे पास मैसेज कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो आपको जो है चॉइस फिल वो अच्छे से करनी है। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो है वो एक ही बार होगा राउंड वन में। तो राउंड वन में रजिस्ट्रेशन हो गया तो हो गया, तो आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो रजिस्ट्रेशन कर लो। ऐसा नहीं कि इसमें राउंड टू में जो है वो रजिस्ट्रेशन विंडो जो है वो ओपन हो जाएगी। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आपको चॉइस फिल जो है वो अच्छे से करनी है, क्योंकि यहाँ पर वीसीआई का जो रूल्स है वो यही है कि अगर आपने एक बार चॉइस फिल कर दी तो वही राउंड टू में रहेगी। और आपको कैसे भी आपने चॉइस फिल करे आपको सीट अलॉट हो गई तो फिर आप राउंड टू और मॉप अप राउंड से गए, फिर आप यहाँ से काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे, या तो आपको सीट लेना पड़ेगा। अगर सीट छोड़ते हो तो फिर यहाँ से काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे। ओके दोस्तों, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है इसके बारे में हमने डिस्कस किया। I hope आप सबके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। अगर फिर भी आपके पास कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आज के video में यहाँ तक ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए thank you and good bye.